गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, मैं doctor V K Mishra from gastro liver hospital Swaroop Nagar Kanpur. आज मैं बात करूंगा liver के Pain के बारे में। Liver का जो Pain है is one of the very important issue, क्योंकि जो डाइजेस्टिव सिस्टम है इसका liver सबसे इंपॉर्टेंट ऑर्गन है। जहां तक liver का सवाल है, इसकी जो साइज है अगर हम ध्यान से देखें तो एक फुटबॉल के बराबर होती है। जो liver का वेट है वो 1200 ग्राम है, इसका मतलब है liver सवा किलो का होता है। ऑन एन एवरेज आपको आश्चर्य होगा कि liver 500 काम करता है, 500 जॉब्स। जो 500 काम है उनमें से चार सबसे जो महत्वपूर्ण है उन्हें आप देखिए। आप जो कुछ भी खाना खाते हैं आपकी जो स्मॉल इंटेस्टीन है उसको डाइजेस्ट करती है और उसमें से जो न्यूट्रिएंट्स हैं वो आपके पोर्टल वेन लेके जाती है liver के अंदर, और liver वास्तव में इनको सबको रिप्रोसेस करता है, इन कन्वर्ट करता है वैसा जैसा आपके शरीर को चाहिए। That is what the liver does. Number दो, बहुत सारी जो बीमारियां हैं उनसे लड़ने में liver आपको मदद करता है। नंबर तीन, जो liver है वास्तव में पाइल ऑफ एनर्जी स्टॉक करने की ताकत रखता है। जब भी आप खाते हैं खाना, आपकी जो बॉडी है उसमें शुगर या ग्लूकोज बनता है, उस ग्लूकोज को ग्लाइकोजन में कन्वर्ट करके रखता है। ये ऑलमोस्ट वैसा ही है जैसा आप बैंक में फिक्स डिपॉजिट करते हैं। जब आपको जरूरत होगी तो जो ग्लाइकोजन है उससे ग्लूकोज को कन्वर्ट किया जाएगा और ग्लूकोज आपको रेडिली बॉडी के लिए अवेलेबल होगा। यह काम भी liver का है। नंबर चार, बहुत सारी जो चीजें हैं जिनको फिल्टर करने की जरूरत है या टॉक्सिन्स होते हैं बॉडी में, उनको फिल्टर करके खून को साफ करने का जो काम है वो भी liver का ही है। तो liver बहुत सारे काम करता है जैसा मैंने आपसे कहा। नाउ जहां तक liver के दर्द का सवाल है, ये बात बिल्कुल सही है कि जब भी liver का Pain आता है तो बहुत सारे कंफ्यूजन्स पैदा होते हैं because of the site of the liver. आप liver को देखिए ध्यान से इस फोटोग्राफ को कि liver इस तरफ जो पसली है इसके अंदर सिचुएटेड है। चूंकि यहां पे सिचुएटेड है तो अगर आपकी पसली या रिब से कोई Pain आएगा तो liver के Pain से कंफ्यूज होगा। जो रिब्स हैं इनके बीच में मसल्स या मांसपेशियां होती हैं, नर्व्स होती हैं, उनसे अगर कोई Pain आएगा तो liver के Pain से कंफ्यूज होगा। अगर स्किन में कोई प्रॉब्लम होगी, जैसे हर्पीज जास्टर है, बॉयल हो गया, तो इसका जो Pain है वो कभी liver के Pain से कंफ्यूज होगा। ऐसे ही जो liver है उसके आसपास जो विसिनिटी है उसमें बड़े इंपॉर्टेंट ऑर्गन्स होते हैं, अगर उनसे कहीं से Pain आएगा तो वो liver के Pain से कंफ्यूज होगा। जैसे स्टमक से कोई Pain आएगा तो liver के Pain से कंफ्यूज होगा, गॉल ब्लैडर से कोई Pain आएगा तो liver के Pain से कंफ्यूज होगा। अगर अगर बाइल डक्ट से कोई पेन आएगा तो वो liver के पेन से कंफ्यूज होगा, ड्यूोडेनम से कोई पेन आएगा तो वो liver के पेन से कंफ्यूज होगा। अकेले सिर्फ इन्हीं ऑर्गन्स की बात नहीं है, अगर आपका जो पेन है वो कभी-कभी डिस्टेंट ऑर्गन से आता है, वो भी liver के पेन से कंफ्यूज होता है। अगर ये जो लंग है या दाईं तरफ का फेफड़ा है, इसमें कोई प्रॉब्लम है, से फॉर एग्जांपल हल्का सा निमोनिया का पैच है, उसका जो पेन है वो कभी-कभी liver के पेन से कंफ्यूज होगा। ऐसे ही जो लंग के ऊपर की जो झिल्ली होती है जिसे प्लूरा कहते हैं, अगर प्लूरा में कोई पेन होगा वो कभी liver के पेन से कंफ्यूज करता है। एंड आपको आश्चर्य होगा कि कभी-कभार हार्ट का जो पेन है वो liver के पेन से कंफ्यूज होने की ताकत रखता है। ये बात बिल्कुल बात सही है कि liver से पेन तो आता है, लेकिन liver के अंदर कोई भी पेन के रिसेप्टर्स नहीं होते। इसका मतलब यह है कि liver के अंदर कोई भी प्रॉब्लम चल रही हो तो पेन नहीं आएगा, क्योंकि liver के अंदर कोई पेन के रिसेप्टर्स नहीं होते हैं। Liver के ऊपर जो कैप्सूल होता है या liver के ऊपर जो मेम्ब्रेन होती है, वास्तव में जो पेन के रिसेप्टर्स होते हैं वो कैप्सूल या मेम्ब्रेन में होते हैं। तो जब भी कुछ तरह की प्रॉब्लम होगी तो कोई liver में इंफ्लेमेशन होगा या कोई इंजरी होगी जिसके चलते liver का कैप्सूल स्ट्रेच होगा तो आपको पेन आएगा। बाकी liver के अंदर कोई भी पेन रिसेप्टर्स नहीं होते हैं। नो, liver का पेन कहां आएगा वो डिपेंड करता है कि पैथोलॉजी कौन सी है या अंडरलाइंग प्रॉब्लम कौन सी है। लेकिन मोटे तौर पे आपको समझने की जरूरत है कि liver का पेन दाईं तरफ पसली के नीचे यहां आएगा। ये जो पेन है कभी-कभार एपिगैस्ट्रियम में यहां भी महसूस हो सकता है, क्योंकि liver का लेफ्ट लोब इस एरिया में आता है। इसके अलावा जो liver का पेन है वो बैक में रेडिएट होता है, पीछे की तरफ जाता है, एंड कभी-कभार ये जो पेन है रेडिएट होकर राइट शोल्डर में जाता है। तो अगर आप ध्यान से देखें तो जो liver का पेन है वो यहां आएगा, एपिगैस्ट्रियम में आएगा, पीछे रेडिएट होगा या दाईं तरफ के कंधे में जा सकता है। These are the four areas जो आपको हमेशा ध्यान रखने की जरूरत है। नो, जहां तक liver का पेन का सवाल है, इसके बहुत सारे रीजंस हैं। वो जो रीजंस हैं उनमें हम एक-एक करके बात करेंगे नेक्स्ट आने वाले वीडियोस में, लेकिन आपको मोटे तौर पे जानकारी होनी चाहिए कि अगर वायरल हेपेटाइटिस है तो पेन आएगा, अगर अल्कोहलिक हेपेटाइटिस है तो पेन आएगा, अगर फैटी liver डिजीज है ऑफ अ सीवियर ग्रेड तो पेन आएगा, अगर liver के अंदर कोई एब्सेस है या सिस्ट फॉर्मेशन है तो उससे पेन आने की संभावना है। ऐसे ही एक बीमारी होती है जिसे बड चियारी सिंड्रोम कहते हैं, उसमें पेन आता है। एक पोर्टल वेन थ्रोम्बोसिस है, ये वो वेन है जो ब्लड लेके आती है liver को, अगर इसमें खून का थक्का जम गया तो पेन आएगा। Liver में कोई भी इंजरी हो जाए तो पेन आएगा। ऐसे ही liver में अगर कैंसर जैसी कोई डिजीज डेवलप होने लगती है तो पेन शुरू हो जाता है। गॉल ब्लैडर में जो स्टोन्स होते हैं वो कभी-कभी liver का पेन लेके आ जाते हैं। ऐसे ही महिलाओं में एक डिजीज होती है जिसे कहते हैं फिट्ज ह्यूज Curtis syndrome, कभी-कभार इसके चलते liver में Pain आता है। आगे आने वाले वीडियोस में हम अलग-अलग इन बीमारियों के बारे में बात करेंगे, बट मोटे तौर पे आपको समझने की जरूरत है कि liver का जो Pain है वो liver का जो कैप्सूल है उसके स्ट्रेच होने के चलते आता है। जो liver का Pain है इस तरफ होगा, एपिगैस्ट्रियम में होगा, बैक में रेडिएट होगा, दाईं तरफ के कंधे में जाएगा। तो एक, दो, तीन, चार, ये चार एरियाज हैं जहां liver का Pain जाता है। जो liver का जो Pain है वो डल एकिंग Pain है, बट कभी-कभार ये Pain सीवियर हो जाता है। आगे आने वाले वीडियोस में हम अलग-अलग बीमारियों के बारे में बात करेंगे। अगर आप समझते हैं कि liver के Pain को समझने में ये वीडियो आपको हेल्प करता है तो इसको जरूर शेयर करें। मैं doctor V K Mishra from Gastro Liver Hospital, Swaroop Nagar, Kanpur. Thank you very much.